खंडवा की मानधाता सीट पर उपचुनाव काफी रोचक हो गया है। बीजेपी के लिए यहां कांग्रेस से चुनौतियां दिखाई दे रही हैं, लेकिन बीजेपी की माने तो माहौल उसके पक्ष में है। उपचुनाव के मुद्दे पर मध्य प्रदेश के कृषि मंत्री कमल पटेल से खास बातचीत की हमारे मैनेजिंग एडिटर MANOJ SAINI ने।
प्रदेश की 28 सीटों पर चुनाव दिलचस्प मोड़ पर है। भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस, ये तो वक्त अब बहुत कम रह गया, तो हर नेता गांव तक पहुंच रहा। हम इस वक्त मानधाता विधानसभा के लहारपुर के नजदीक एक गांव है लीमखेड़ा, उसमें है और यहाँ भारतीय जनता पार्टी के नेता, मध्य प्रदेश सरकार के कृषि मंत्री कमल पटेल पहुंचे। चूंकि हरदा से ताल्लुकात रखते हैं तो सीधा जुड़ाव, बल्कि ये भी कहा जा रहा है कि अब तो गांव को ही गोद ले लिया और चुनाव में तो क्या-क्या करना पड़ेगा, कितना गोद ले लेंगे आप?
मैं देखिए, ये जो खंडवा जिले का मानधाता विधानसभा है, इसमें ओंकारेश्वर, मूंदी, पुनासा, बीड़ और ये किल्लो तहसील। इंदिरा सागर के डूब के आने से देखिए इंदिरा सागर का पूरा समुद्र जैसा दिख रहा है और इसलिए खंडवा जिले से कट गया। हरसूद तहसील पड़ती 50 किलोमीटर जाना पड़ता है इनको, लेकिन खिड़कियां आने के लिए 10 किलोमीटर 5 किलोमीटर भी नहीं है, यहाँ से 5 किलोमीटर खिड़कियां है और इसलिए ये मेरे से जुड़ा हुआ है। और इसलिए यहाँ के लोगों का खिड़कियां ही सब कुछ होता है, मंडी खिड़कियां लगती है, बाकी काम भी व्यापार खिड़कियां में होता है और हमसे जुड़े हुए हैं और इसलिए इन लोगों के काम भी मैं ही करता हूँ, मैं ही आता हूँ और इसलिए मैंने मानधाता विधानसभा को गोद लिया है और इन्होंने भी मुझे ले लिया है। इनकी हर समस्या का हल खिलता कमल, और कमल पटेल जो कहता है वो करता है और जनता में विश्वास है कि नहीं भाई, जो बताओ ईमानदारी से
तालियां लोग हैं?
है कि नहीं?
चलिए, ये चुनावी, ये चुनावी माहौल है और इन्होंने कहा कि हमने गोद ले लिया, लेकिन जनता गोद लेती कि नहीं, तो जनता ने भी ताली बजा दी। पर ये तो अच्छा, अच्छा, कई, ये नारायण पटेल जी यहाँ के, हाँ, हाँ,
नहीं, नहीं, सुनिए, ये नारायण पटेल जी हैं, ये हमारे प्रत्याशी हैं। इन्होंने कांग्रेस से इस्तीफा दिया है और इस्तीफा इसलिए दिया कि कांग्रेस सत्ता में थी, कमलनाथ जी मुख्यमंत्री थे। इन्होंने कई बार चप्पलें घिस गई जा जाके कि साहब जो सिंगाजी महाराज का दर्शनीय स्थल है इसको धार्मिक पर्यटन स्थल घोषित कर दो। कमलनाथ जी को लाए, बहुत बड़ी हजारों की संख्या की सभा करी, लेकिन घोषणा करने के बाद में भी 15 महीने मुख्यमंत्री रहे, वो नहीं कर पाए। कोई काम किसानों के नहीं किया, जमीनें डूब में आ गई किसानों की, पानी भर गया, मुआवजा नहीं मिला। इन्होंने कहा सर्वे करा दो, कम से कम फाइल ही खोल दो, कमलनाथ ने नहीं खोला और इसलिए ये किचवा गए। उन्होंने कहा ऐसी पार्टी में विधायक रहने से मतलब नहीं जिसमें कि 15 महीने में एक भी काम नहीं करा पाया, और इसलिए इन्होंने इस्तीफा दिया, त्याग किया और भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए, क्योंकि भाजपा में जो भाजपा जो कहती है वो करती, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास।
तो अब लग रहा है कि
सुनिए सुनिए, जो काम नारायण पटेल 15 महीने कांग्रेस के विधायक रह के नहीं कर पाए, वो काम उन्होंने इस्तीफा देकर 15 दिन में करा दिया। किल्लो 16 ग्राम पंचायत है, 16 पटवारी हल्के की तहसील बनवा दी, शिवराज जी ने घोषणा कर दी आगे कार्यक्रम में।
सिंगाजी, संत सिंगाजी की जन्मस्थली है और वो चारों तरफ़ से डूबी हुई है, उसको धार्मिक पर्यटन स्थल घोषित करवा दिया। पूरे क्षेत्र में मानधाता में कोई गाँव ऐसा नहीं रहेगा जहाँ लिफ्ट इरिगेशन नहीं हो, वो मुख्यमंत्री जी से घोषणा करवा दी। सारे कार्य जो क्षेत्र के चाहिए थे, जिन्होंने चुनाव के पहले वादे किए थे, वो नहीं कर पाए कांग्रेस में रह के, लेकिन भाजपा में विधायक नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भाजपा ने किया है। और इसलिए
लेकिन दो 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 चीज़ें हैं, एक सरकार नहीं कर पाई, दूसरा चुनाव का समय तो आपने कर दिया तो हो जाएगा ना।
हंड्रेड परसेंट हम जो कहते हैं वो करते हैं। और मैंने भी इस क्षेत्र को गोद लिया है और चुनाव के बाद मैंने इनसे कहा है कि आपके यहाँ देखो गाँव में क्या मैं गाँव का किसान का बेटा हूँ और मुझे पता जब मैं मंत्री बना तो मैंने गाँव की आबादी का मालिकाना हक किया। मैंने खसरा बी वन की नकल के लिए पाँच चक्कर लगाने पड़ते थे। आज लाइट नहीं है, आज बाबू नहीं है, आज कंप्यूटर खराब हो गया। एक करोड़ दस लाख किसानों को जब राजस्व मंत्री था तो फ्री में खसरा बी वन की नकल 2008 में दी। आबादी का मालिकाना हक, मुख्यमंत्री खेत सड़क योजना, मुख्यमंत्री ग्राम, क्योंकि किसान को सबसे अधिक काम पड़ता है खेत में जाने का। सुबह चार बजे उठ के किसान, मजदूर, महिलाएँ, बच्चे और मवेशी जाते हैं, लेकिन बारिश में घुटने घुटने कीचड़ में कपते थे। वो मुख्यमंत्री खेत सड़क योजना बनाई हमने, वो काम भी शुरू हो गया। दो दो हर ग्राम पंचायत में दे दी हमने मुख्यमंत्री खेत सड़क। और इसलिए जो हम कहते हैं वो करते हैं, और इसलिए लोगों का विश्वास भी है, दिल जीता है, विश्वास जीता है और काम किया है। अब गाँव के विकास के द्वार खुल गए, गाँव की तकदीर तस्वीर बदलेगी, दशा और दिशा बदलेगी। अब गाँव के अंदर खाली किसान खेती और मजदूरी करने के लिए मजबूर नहीं होगा। अब किसान व्यापार भी करेगा, व्यवसाय भी करेगा, उद्योग भी लगाएगा, food processing plant, warehouse, cold storage, क्योंकि उसकी प्रॉपर्टी की वैल्यू होगी। जब बैंक से लोन लेते हैं तो बैंक गारंटी में प्रॉपर्टी रखती है। अब यह कानूनन अधिकार दिया तिहत्तर साल बाद मोदी जी ने, और इसलिए अब गाँव का विकास होगा, शहर और गाँव का भेद खत्म होगा और गाँव अब आत्मनिर्भर होंगे, जो मोदी जी का नारा है। किसान आत्मनिर्भर होगा तो गरीब भी आत्मनिर्भर होगा और देश शक्तिशाली होगा। सही मायने में तो गाँव अब आजाद हुआ है और इसलिए आजादी का जश्न चल रहा है और पूरी जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है ग्रामीण क्षेत्र में।
चलिए, आज़ादी का जश्न चल रहा है और चुनाव के समय ऐसे तमाम तरह के जश्न देखने को भी मिलते हैं, लेकिन ये तो जनता है, सब समझती है। कमल पटेल जी भी कहेंगे, आप भी कहेंगे और कांग्रेस आएगी वो भी कहेगी, और ये चुनाव का दौर है, चलता रहेगा। लेकिन बीजेपी कहती है सबका साथ सबका विकास, सबके साथ मिलकर चल रहा है, पर जनता क्या इसको समझ पाएगी? तो इंतजार कीजिए, क्योंकि चुनावी दौर है और चुनावी दौर में पता नहीं क्या क्या होने वाला है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ये कहती है कि विश्वास तो हम पर करना होगा, विश्वास जनता किस पर करेगी, बस समझ आएगा। विपिन के साथ MANOJ SAINI, IND twenty four, Limkheda गांव।